Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं अपनी शर्तों पर ज़िंदगी जीता हूँ, वह अपनी शर्तों पर काम करती है, वह अपनी शर्तों पर यह नौकरी कर रहा है, उन्होंने अपनी शर्तों पर डील एक्सेप्ट की। ऐसे हिंदी के sentences जिनमें हम किसी काम को अपनी शर्तों पर करने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम ऑन वंस ओन टर्म्स का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है अपनी शर्तों पर। इसको लेकर sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले हमारा मेन सेंटेंस आता है जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। इसके बाद ऑन आता है, इसके बाद पजेसिव एडजेक्टिव आता है जैसे कि my, your, his, her, our, their. इसके बाद ओन आता है और लास्ट में टर्म्स आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैं अपनी शर्तों पर ज़िंदगी जीता हूँ। I live life on my own terms. I live life on my own terms. वह अपनी शर्तों पर काम करती है। She works on her own terms. She works on her own terms. वह अपनी शर्तों पर यह नौकरी कर रहा है। He is doing this job on his own terms. He is doing this job on his own terms. उन्होंने अपनी शर्तों पर डील एक्सेप्ट की। They accepted the deal on their own terms. They accepted the deal on their own terms. वह अपनी शर्तों पर शादी करना चाहती है। She wants to marry on her own terms. She wants to marry on her own terms. क्या तुम अपनी शर्तों पर जीते हो? Do you live on your own terms? Do you live on your own terms? क्या वह अपनी शर्तों पर यह कर रहा था? Was he doing it on his own terms? Was he doing it on his own terms? क्या उसने हर काम अपनी शर्तों पर किया? Did she do everything on her own terms? Did she do everything on her own terms? अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं अपनी शर्तों पर वहां जा रहा हूँ। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।